आज हम पढ़ेंगे अध्याय तीन, हमें संसद क्यों चाहिए? क्योंकि संसद जो है हमारी कानून बनाने वाली संस्था है और संसद क्या है? सरकार पर अंकुष रखने में मदद देती है और इसी आधार पर संसद को जो है हम सवीधान का केंद्रिय तत्व कह सकते हैं 1947 को आजाद हुआ और आजादी के लिए क्या है? हमारी जनता ने लंबा और मुश्किल संगर्स किया था इस संगर्स में समाज के बहुत सारे तबकों की हिस्सेदारी थी तरह तरह के प्रिष्टवोमी के लोगों ने इसमें भाग लिया था वे स्वतंतरता, समानता तथा निर्ने परकिरिया में हिस्सेदारी के विचारों से प्रेरित थे सभी लोग क्या चाते थे कि सबको क्या मिले? स्वतंतरता मिले, समानता मिले तथा निर्ने परकिरिया में भ्यून की भागीदारी हो ऐसा सभी लोगों का विचार था लेकिन ओपनिवेसिक सरकार ब्रिटिस सरकार ही लेती थी अब राष्टवादी क्या है? खुले आम ब्रिटिस सरकार की अलोचना करने लगे थे और अपनी मांगे पेश करने लगे थे 1885 में भारतिय राष्टवे कॉंग्रेस ने मांग की थी जो विधाईका है उसमें निर्वाचित सदश्य होने चाहिए और उन्हें भी बजट पर चर्चा करने प्रसन पूछने का अधिकार मिलना चाहिए तो सुतंत्रता से पहले ही क्या है बच्चों जो हमारे राष्टवादी थे उन्होंने यह मांग उठा दी थी कि जो कानून बनाये जाते हैं या जो बजट पेश होता है उसमें क्या है भार्चियों की भी हिस्सेदारी होने चाहिए 1909 में बने Government of India Act ने कुछ हद तक निर्वाचित प्रतिनी धीतवों की वेवस्था को मंजूरी दे दी हलांकी ब्रेटिस सरकार के अंतरकत बनाई गई ये शुरुवाती विधाई काई राष्टवादियों के बढ़ते जा रहे दवाब के कारण ही बनी थी लेकिन इसमें क्या है ना तो सभी वैस को वोड डालने का अधिकार दिया गया था और ना ही आम लोग निर्ण परकिरिया में हिसा ले सकते थे तो कमी क्या है अंग्रेजों ने छोड़ी थी सभी को क्या है समानता नहीं दी थी तो सब को समानता स्वतंतरता कैसे मिल सकते थी वचो सिर्फ आजादे के बाद ही तभी राष्ट्रवादियों ने एक ही धे रखा कि हमें क्या है आजादे मिलनी चाहिए और 15 अगस 1947 को फिर भारत को क्या है आजाद अंग्रेजों द्वारा कर दिया गया था अब सवतंतरता अंदोलन के समें राष्ट्रवादियों को विश्वास हो गया था कि सवतंतर भारत में सभी लोग अपने जीवन को प्रभावित करने वाले फैसलों में हिस्सा लेने की समता रखते हैं और सुवतंत्रता मिलने पर हम एक सुवतंत्र देश के नागरिक बनने वाले हैं इसका मतलब यह नहीं था कि सरकार जो चाहे कर सकती थी इसका मतलब था अब सरकार को लोगों की जरूर्तों और मांगों के प्रती समवेदन सील रहना होगा और सुवतंत्रता के बाद भारत के समिधान में क्या है सार्व भॉमिक वैस्क मताधिकार के सिधान्त को अपनाया गया जिसका क्या मतलब है 18 वर्स या उससे उपर के सभी वेक्तियों को बिना किसी भेदभाव के बिना किसी जाती गत भेदभाव बिना किसी धरम गत भेदभाव या बिना किसी लिंग गत भेदभाव के सभी को समान रूप से वोट डालने का अधिकार है अब क्या है बचो शुरुवात में तो हमारे देश में जो वोटिंग होती थी वह क्या है बैलेट पेपर के माधिम से होती थी जिसमें बहुत सारे कागज का इस्तिमाल होता था लेकिन 2004 के आम चुनाव में पहली बार इवियम मतलब इलेक्ट्रोनिक वाटिंग मशीन का इस्तिमाल किया गया और जिससे क्या है डेड़ लाग पेडों की रक्षय हुई क्योंकि मत पत्रों की छपाई के लिए इन पेडों को काट कर 8000 तन कागज बनाना पड़ता था लेकिन इवियम के इस्तिमाल से अब ऐसा नहीं करना पड़ा तो कई बार प्रस्थान पूछा जाता है कि सबसे पहले इवियम का इस्तिमाल कब हुआ तो 2004 के आम चुनाओं में लोग और उनके प्रतीनिधी सहमती का विचार लोगतंतर का प्रस्थान बिंदु होता है बिना आस्था कि कया है लोगतंतर नहीं कहा जासकता अब आस्था कैसे होती है जैसे हम जो अपने प्रतिनीधी जुनते हैं उन पर हमें पूरा भरोशा होता है कि वे हमारे हितों का ध्यान रखेंगे और जो कानुन बनाएंगे वो हमारे हितों को देखकर ही बनाए जाएंगे और अपने प्रतिनीधीों के माध्यम से ही सरकार बनाते हैं और उस पर नियंत तो हमारी क्या है अपने प्रति निद्धी लोग तंत्र में पूरी आस्था होती है अब यह कुछ प्रेशन पूछ रहा है हम से कि विधायक या MLA कौन होता है और उसका चुनाव कैसे किया जाता है तो जो हमें पता है, राज़ श्तर पर जो हम विधायका चुनते हैं, राजय विधान सभा चुनते हैं, उसमें बैठने वाले सदश्य, क्या कहलाते हैं, विधाय कहलाते हैं, MLA कहलाते हैं, MLA की फुल फॉर्म क्या है, Member of Legislative Assembly, तो उनका चुनाओ कैसी किया जाता है, उनका उसे विधायक यह कहां जाता है और उस निर्वाचन चेत्र से जो प्रतिनिधी की चुन कराता है उसे विधायक यह मलें कहा जाता है और केंदर स्तर पर कानून निर्मात्री संस्था को हम संसद कहते हैं अब है नीचे दियेगे विकल्पों में से कौन से काम राज्य सरकार के हैं और कौन से केंदर सरकार के तो पहला है चीन के साथ शामती पूर्ण संबंद रखा जाएगा तो ये किसका है बच्चो केंदर सरकार का दूसरा है मध्यप्रदेश में बोड के तहट आने वाले सभी स्कूलों में कक्षा आठ को बोड की प्रिक्षाओं से बाहर रखा जाएगा तो ये है फैसला कोन लेगा राज्य सरकार लेगी अजमेर और मैसूर के बीच एक नई रेल गाड़ी चलाई जाएगी तो ये क्या है बच्चो दो राज्यों की बीच की बात है तो दो राज्यों के बीच जो फैसले लिए जाते हैं वह कौन लेगा केंदर सरकार लेगा हजार रुपए का नया नोट चारी क्या जाएगा किसके द्वारा केंदर सरकार के द्वारा अब आपको खालिस्थान भरने है हमारे समय में लोक तंतरिक सरकारों को आम तोर पर प्रतिनीधी मूलक लोक तंतर की संग्या दी जाती है प्रतिनिधी मूलक लोक तंतर में लोग खालिस्थान हिसेदारी नहीं करते बल्कि प्रतेक्स रूप से हिसेदारी नहीं करते यहां पर क्या आ जाएगा प्रतेक्स रूप से हिसेदारी नहीं करते बल्कि चुनाओ पर किरिया के जरिये अपने विधायकों को चुनते हैं तो यहां पर विदायक आ जाएगा यह प्रतिनिधी पूरी जंता के बारे में मिलकर फैसले लेते हैं आज के दोर में ऐसे किसी सरकार को लोगतांतरिक नहीं कहा जा सकता जो अपने लोगों को सार्व भॉमिक वैस्क मतादिकार ना देती हो इसका मतलब यह है कि देश के सभी वैस प्रतिनिधियों को पांच साल के अवधी के लिए चुना जाता है ऐसा क्यों है कि जन प्रतिनिधियों को केवल कुछ सालों के लिए ही चुना जाता है जीवन भर के लिए नहीं तो ऐसा क्यों होता है बचो ताकि अगर पूरी उमर के लिए उन्हें चुन दिया जाए तो उ नेक्स्ट है आप यह पढ़ चुके हैं कि सरकार की कारवायों पर अपनी सहमती या असहमती व्यक्त करने के लिए लोग केवल चुनाओं का ही इस्तिमाल नहीं करते बिल्कि वे दूसरे रास्ते भी अक्तियार करते हैं कि आप छोटे से नाटक के जरिये इस तरहा के तीन तरीके बता सकते हैं तो आप कैसे जो है अपनी बात रख सकते हैं तो हस्ताक्षर अभ्यान चला कर आप अपने सहमती या ऐसमती सरकार के किसी फैसले पर कर सकते हैं या संगठीत होकर आंदोलन चलाकर सरकार के किसी फैसले पर सहमती या एसहमती दर्ज करा सकते हैं या मीडिया के माध्यम से जैसे समाचार पत्रों के माध्यम से या टीवी के माध्यम से आप अपनी बात जो है सरकार तक पहुंचा सकते हैं या सरकार की किसी फैसले पर सेहमति या ए अरह सहमति व्यक्ट कर सकते हैं अब ये हमारे क्या है? पार्लियामेंट का चित्र है बचो हमारा संसत भवन है भारतिये संसत, देश की सर्वोच कानु निर्मात्री संसता है और इसके दो सदन है राज्य सभा और लोक सभा अब सदन तो हमारे दो है बचो लेकिन जो अंग बोले जाते है उसमें राष्ट्रपती भी संसद में शामिल है तो कौन है बचो राष्ट्रपती क्यूं है बचो राष्ट्रपती शामिल क्योंकि राष्ट्रपती के साइन के ब राज्यसभा में कुल 245 सदस्य होते हैं, देज के उप राष्ट्रपती राज्यसभा के सभापती होते हैं। यहां पर मैं बताना चाऊंगी बचों, हमारे राज्यसभा में मैकसिमम अधिक्तम जो संख्या है वो 210 हो सकती है। लेकिन अभी वर्तमान में क्या है? 245 सदस्य ही राज्य सभा के होते हैं. जिसमें से 12 सदस्य जो है, इसमें हमारे राष्ट्रपती मनोनित करता है. तो अब जो ये 245 सदस्य है, तो ये कम क्यूं है? जो यूनियन टेरिट्रीज है हमारी, जो प्रदेश है हमारे, उनके सदस्य कम है, यहां पर राज्यों से तो पूरे है. नेक्स्ट है, लोग सभा में कूल 545 सदस्य होते हैं, इसकी अध्यक्स था, लोग सभा अध्यक्स करते हैं. अब लोग सभा में भी हमारी अधिक्तम संख्या कितनी हो सकते हैं? पान सो बावन, दो क्या है, राष्ट्रपती द्वारा मनोनित होते हैं, और पान सो पचास जो है, निर्वाचित हो सकते हैं. लेकिन फिल हाल, वर्तमान में जो है, इनकी सदस्य संख्या कितनी है, 545 जिसमें 543 निर्वाचित होते हैं और दो जो है राष्टपती द्वारा मनोनित होते हैं संसद की भूमिका आजादी के बाद गठित की गई भारतिय संसद लोकतंतर के सिधान्तों में भारतिय जनता की आस्था का प्रतीक है ये सिधान्त है निर्णय परकिरिया में जन्ता की हिस्सेदारी और सहम्ती पर आधारित साशन हमारी व्यवस्था में संसद के पास महतुपौन शक्तिया है क्योंकि यह जन्ता का प्रतिनिधीत्व करती है लोग सभा के लिए भी उसी तरह चुनाव होते हैं जिस तरह राज्य विधान सभा के लिए चुनाव होते हैं और आम तोर पर लोग सभा के लिए हर पांच साल में चुनाव करवाए जाते हैं और प्रतेक निवराचन शेतर से एक व्यक्ति को संसद में भेजा जाता है चुनाव लड़ने वाले उम्मीद्वार आम तोर पर विभिन राजनितिक दलों के सदश्य होते हैं हमारे देश में क्या है बहु दलिय विवस्था पाई जाती है विभिन राजनितिक पार्टियां अपनास्तित्व रखती हैं जैसे हमने उपर पढ़ा कि MLA कोन होते हैं विधाय कोन होते हैं तो जो राज्य विधान सभा के लिए जो चुन कर प्रतिनिति आते हैं विभिन निर्वाचन छेत्रों से जो राज्य सरकार के लिए प्रतिनिति चुन कर आते हैं वो क्या है MLA कहलाते हैं लेकिन विभिन संसद के लिए सदस्य चुन कर आते हैं उन्हें संसद या MP कहते हैं MP की फुल फॉर्म क्या है बचो Member of Parliament इन संसदों को मिलाकर संसद बनती है और संसद के चुनाव हो जाने के बाद संसद बनती है अब संसद के जो दो सदन है लोक सभा और राज्य सभा बचो तो लोक सभा क्या है हमारा निम्न सदन है और राजय सभा हमारा ऊपरी सदन है अब लोग सभा इसके नाम से इस ये इसको क्या है उपरी सदन भी कहा जाता है। भारतिय संसद के तीन अंग हैं राष्ट्रपती, राज्यसभा और लोकसभा. लोकसभा चुनाओं के बाद संसदों की एक सूची बनाई जाती है। इससे पता चलता है कि किस राजनितिक दल के कितने संसद है। यदि कोई निर्वाचित सांसदों में बहुमत प्राप्त होना चाहिए चुंकि लोकसभा में कुल 543 निर्वाचित सदस्य और दो मनोनित सदस्य होती है इसलिए जो बहुमत हासिल करना होता है वह क्या है दो सो भैतर सदस्यों का होता है संसद में बहुमत प्राप्त करने वाले दल या गठ बंदन का विरोध करने वाले सभी राज नितिक दल विपक्सी दल कहलाते हैं तो हमारे देश में सरकार कौन बनाता है बचो जिसके पास बहुमत होता है तो वह क्या है किसी एक दल के पास हो सकता है और या फिर कई दल मिलकर बहुमत बना सकते हैं अगर किसी एक पार्टी को सपस्ट बहुमत नहीं मिलता है तो वह अन्य दलों के साथ गठ बंदन करके अपनी सरकार बना सकती है अब उसमें क्या होता है उनका एक साज्या कारे करम बनाया जाता है जिसके तहट वह लोग सरकार का गठन करते हैं लेकिन क्या है बहुमत हमारे देश में सरकार बनाने के लिए जरूरी है और बहुमत का पैमाना क्या है बचो कूल सदाश्यों के आधे से एक अधिक कार्य पालिका का चुनाओ करना लोक्स भाका एक महतुपून काम होता है तो कार्य पालिका क्या है बचो? सरकार द्वारा बनाए गए कानुनों को लागू करने वाली सरकार को हम क्या है? कार्य पालिका कहते हैं तो हमारी सरकार के तीन अंग होते हैं कार्य पालिका न्याय पालिका और विधान पालिका तो जो हम सरकार शब्द का इस्तेमाल करते हैं वह क्या है अक्सर कार्य पालिका ही होती है भारत का प्रधान मंतरी क्या है लोक सभा में सत्ता धारी दल का मुख्या होता है और प्रधान मंतरी अपने दल के सांसदों में से मं करता है जो पर्धानमंत्री के साथ मिलकर फैसलों को लागू करते हैं। और यह मंत्री गया जिम्र सुंभालते हैं। तो कार्ययप्या में कौन चामिल होता है पर्धानमंत्री और उसके जो मंतरी होते हैं उसे हम क्या कहेंगे कार्यपालिका कहते हैं तो हाल के सालों में काफी बार किसी एक राजनितिक दल को बहुमत नहीं मिल पाया है जो कि सरकार बनाने के लिए एकदम जरूरी है ऐसी सूरत में कई राजनितिक दल मिलकर एक गड़भंदन सरकार बना लेते हैं और साजा मुद्धों पर काम करते हैं अब ये दो इमारते दिखाई गई हैं केंध्रिय से सची वाले की ये दो मुख्ये इमारते हैं इन में से एक का नाम साउथब्लोक और दूसरी का नाम नौर्थ ब्लोक है इनका निर्मान 1930 के दशक में किया गया था बाइगी और साउथब्लोक का चित्र है ये क्या है साउथ स्थित केंदर सरकार के अन्य मंत्राले नई दिल्ली की विभिन इमारतों में स्थित हैं. तो राजय सभा मुख्यरूसे देश के राजियों की प्रतिनिधी के रूप में काम करती है राजय सभा भी कोई कानून बनाने का प्रस्ताव पेस कर सकती है किसी विधे को कानून के रूप में लागू करने के लिए यह जरूरी है कि उसे राजय सभा की भी मंजूरी मिली हो इस परकार राजय सभा की भी बहुत महतुपूर्ण भूमिका होती है संसद का यह सदन लोक्स भादवारा पारित किये गए कानूनों की समिक्षा करता है और अगर जरूरत हुई तो उसमें संसोधन करता है राज्य सभा के सदस्यों का चुनाओ विभिन राज्यों की विधान सभाओं के निर्वाचित सदस्य करते हैं इसके निर्वाचन में क्या है? सिर्फ निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं राजय सभा में 233 निर्वाचित सदस्य होते हैं और 12 सदस्य राष्टपति की ओर से मनोनित किये जाते हैं सरकार को नियंत्रित करना मार्ग दर्सन देना और जानकारी देना जब संसद का सत्र चल रहा होता है तो हमारी संसद में मुख्यतया तीन परकार के सत्र चलते हैं, बजट सत्र, मुनसुन सत्र और शीत काली ने सत्र, या फिर कोई विसेस सत्र भी बुलाया जा सकता है, तो जब सत्र चल रहा होता है, तो उसमें सबसे पहले प्रशनकाल होता है, प्रशनकाल एक महतुपूर्ण व्यवस्था है, इसके माध्यम से सांसद सरकार के काम काज के बारे में जानकारिया हासिल करते हैं, इसके जर्ये संसद कार्य पालिका को नियंत्रित करती है, सवालों के माध्यम से सरकार को उसकी खामियों के प्रति आगाह किया जाता है, इस तरह सरकार को भी जनता के प्रतिन फिवेदारी होती है लोग तंत्र के स्वस्त संचालन में विपक्सी दल एहम भूमी का अधा करते हैं वे सरकार की नीतियों और कार्यक्रमों की कम्यों को सामने लाते हैं और अपनी नीतियों के लिए जन समर्थन चूटाते हैं तो यह प्रसन जो है दो तरह के होते हैं बचो तारांकित और आतारांकित तो तारांकित जो प्रसुन है उनका मोखिक जवाब जो है संबंदित मंतरी को देना होता है और जो आतारांकित अंस्टार्ड क्यूस्चन जो होते हैं उनका लिखित में जवाब संबंदित मंतरी को देना होता है अब जो संसद प्रशन पूछते हैं उनसे सरकार को महतुपूर्ण फीड़ बैक मिलता है इसके चलते सरकार क्या है चूस्त रहती है उसको अपनी कम्या पता चल जाती है और वहाँ पे जो है अपना सुधार कर सकती है इसके अलावा वित्व से संबंदित सभी मामलों में संसद की मंजूरी सरकार के लिए बहुत महतोपूर्ण होती है यह उन कई तरीकों में से एक है जिसके माध्यम से संसद सरकार को नियंतरित करती है उसका मारक दर्शन करती है और उसको सूचित करती है जनप्रतिनीधियों के रूप में संसद को नियंतरित, निर्देशित और सूचित करने में संसदों की एक एहम भूमिका होती है और यह भारतिय लोकतंतर का एक मुखे आयाम है तो भारत में किस प्रकार की साशन परणाली पाई जाती है? संसद यह साशन परणाली पाई जाती है कानून बनाना कानून बनाना संसद का एक महतुपून काम है इसके बारे में हम अगले अध्याई में पढ़ेंगे तो इसके कानून जो है कौन बनाता है? हमारी संसद बनाती है लोक्स भाव राजय सभा बनाती है और फिर क्या है? राष्टपती के हस्ताक्षित के बाद कोई भी प्रस्ताव कानून, कोई भी विधेयक कानून बन जाता है. संसद में कोन लोग होते हैं? तो संसद में क्या है? विभिन प्रिष्ट भूमि वाले लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है. उधारन के लिए अब ग्रामेंड प्रिष्ट भूमे वाले सदस्यों की संख्या पहले से ज़ादा है बहुत सारे चेत्रिय दलों के सदस्या भी अब बढ़ गए हैं जिन समोहों और तबकों का अब तक संसद में कोई प्रतिनी धीत्व नहीं था वे अब चुनाव जीत कर आने लगी हैं दलित, पिछडी जातियां और अल्प संखक्यों की राजनीति की सिदारी भी बढ़ रही है तो अब इस तालिका से क्या है आप पता लगा सकते हैं कि जो मतदान प्रतिसत जो है चुनाव वर्स के अकोर्डिंग कैसे हुआ है जैसे पहली बार 1951 बावन में चुनाव हुए तब मतदान जो प्रतिसत था वो 44.87 प्रतिसत था और जो चोदवी लोग सबा है 2004 में तब हमारा मतदान प्रतिसत जो है बढ़ कर 58.07 हुग गया था प्रतिनिधि मूलक लोग तंतर अपने समाज को पूरे तोर पर सही ढंग से प्रतिबिम्बित नहीं कर सकता यह बास साफ दिखाई देने लगी है कि जब हमारे हित और अनुभाव अलग अलग होते हैं तो एक समू के वेक्ति सब के हित में अवाज नहीं उठा सकते इसलिए क्या है सभी तबकों की सभी छेतर से लोगों की क्या है हिसेदारी हमारी संसद में होने चाहिए ताकि सभी अपने हितों का ध्यान रख सके और इसी बात को ध्यान में रखते हुए संसद में कुछ सीटे अनुसुचित जातियों और अनुसुचित जातियों जिने स्टी बोला जाता है के लिए आरक्षित की गई है और ऐसा इसलिए किया गया है ताकि इन चुनाव चितरों से केवल दलीतों और आदिवासी उमीदवार ही जिते और संसद में उनकी भी उचित हिसेदारी हो उनसे उमीद की जाती है कि वे दलीतों और आदिवासीों के जिन्दी से जुड़े मुदों को ज्यादा अच्छी तरह से संसद में उठा सकते हैं और इसी प्रकार हाल ही में महिलाओं के लिए भी सीटों के आरक्षन का सुझाव पेस किया गया है इस सवाल पर अभी भी बहस जारी है महिलाओं को जो है अभी संसद में आरक्षन नहीं दिया गया है साट साल पहले संसद में केवल चार प्रतिसद महिलाए थी आज भी उनकी संख्या नो प्रतिसद से जरा ही उपर पहुँच पाई है अब जो सतरवी हमारी लोक सबा है उसमें क्या है कुल 38 महिला संसद चुनकर आई है जो केवल 14.53 लगभग जो है 14 प्रतिसद के करीब ही महिलाओं की संख्या पहुची है जबकि हमारी भारत की पूरी आबादी में महिलाओं की जो हिस्सेदारी है वह लगभग 48 प्रतिसद है जो क्या है 14 प्रसेंट के मुकाबले बहुत ज़ादा है तो अभी भी क्या है महिलाओं को आरक्षन की दरकार है और अभी तक इस बारे में संसद कोई कानून नहीं बना पाई है तो इसी तरह के मुद्दों की वज़े से आज हमारा देश कुछ ऐसे कुछ मुस्किल और अनसुलजे सवालों से जूज रहा है कि क्या हमारे लोकतांत्रिक व्यवस्था वाकई प्रतिनिदिक है या नहीं हम ऐसे सवाल पूछ सकते हैं और उनके जवाब ढूंडने की कोशिश कर रही हैं यह बात लोकतांत्रिक शाषन व्यवस्था की ताकत और उसमें भारत के लोगों की आस्था को जहलकाती है तो अब जो है हमारे लगभग हर छेतर हर तबके को क्या है संसद में प्रतिनिदित वो मिला हुआ है सिर्फ महिलाई ही इस छेतर में पीछे है तो उमीद है बचो आगे आने वाले सालों में हमारी संसद जो है महिलाउं से संबंदित जो समश्या है आरक्षन की जो समश्या है उस पर भी काम करेगी थैंक्स